हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। दोस्तों आज 21 अप्रैल 2019 और ये हमारी 132वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखनी है। दोस्तों आपको अगर MpGK और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आके आंसर ज़रूर करेंगे। दोस्तों आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो जिसे आप टिक करके आंसर कर सकते हैं। ये प्रीवियस डे का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में जेरी काप का निधन हुआ, ये कौन थी? जिसका सही ऑप्शन है अंतरिक्ष यात्री। ये एक अंतरिक्ष यात्री थी। ये नासा में अंतरिक्ष यात्री परीक्षण पास करने वाली पहली महिला थी। 1961 में 13 महिलाओं ने कठिन शारीरिक परीक्षण पास किया था, उनमें से ये एक थी। इनका जन्म 1931 में अमेरिका में हुआ था। दोस्तों आपको बता दें ये विश्व में सबसे बड़े एयर शो में उड़ान भरने वाली विश्व की पहली महिला थी। तो आपको इतना जेरी काप के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी पहली भारतीय महिला हैं जो रॉयल सोसाइटी फेलो में शामिल हुई हैं? तो इसका सही ऑप्शन है गगनदीप कांग। गगनदीप कांग ऐसी पहली महिला हैं जो रॉयल सोसाइटी फेलो में शामिल हुई हैं। दोस्तों ये fellow of the royal society में शामिल होने से पहले इन्हें बच्चों में होने वाले संक्रमण के अनुसंधान के लिए जाना जाता था। इन्होंने रोटा वायरस और टाइफाइड के संक्रमण में स्वदेशी टीके के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। दोस्तों बात करते हैं रॉयल सोसाइटी फेलो की, तो ये लंदन में गणित, इंजीनियरिंग विज्ञान और चिकित्सा के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है। दोस्तों ये एक प्रकार का पुरस्कार है और इसकी शुरुआत सोलह में की गई थी। तो दोस्तों इतना आपको इस फेलोशिप के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस हेल्पलाइन नंबर से 20 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जुड़े हैं? तो इसका सही ऑप्शन है 112, 112 हेल्पलाइन नंबर से 20 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जुड़े हैं। यह आपातकाल नंबर 28 नवंबर 2018 को हिमाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया था। दोस्तों यह प्रतिक्रिया आपातकालीन समर्थन प्रणाली के तहत लॉन्च किया गया था। इस नंबर को डायल करके आप पुलिस, आगजनी, स्वास्थ्य और महिला सुरक्षा आदि की सेवाएँ उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे दक्षिण अफ्रीका में नया भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जयदीप सरकार। हाल ही में जयदीप सरकार को दक्षिण अफ्रीका में नया भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। ये वर्तमान में भूटान में भारतीय एम्बेसडर के तौर पर नियुक्त हैं। ये उन्नीस सौ सतासी बैच के भारतीय विदेश सेवा अधिकारी हैं। ये 2016 में इजराइल में भी भारतीय एम्बेसडर रह चुके हैं और अब दक्षिण अफ्रीका में उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों, अब बात आई है साउथ अफ्रीका की, तो आपको इसके बारे में बता दें। साउथ अफ्रीका की राजधानी है केपटाउन, करेंसी है जेड ए आर जार यानी साउथ अफ्रीकन रैंड, और यहाँ के राष्ट्रपति हैं साइरिल रामफोसा। इतना आपको साउथ अफ्रीका के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में चिथिराई महोत्सव शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है तमिलनाडु। हाल ही में तमिलनाडु में चिथिराई महोत्सव शुरू हुआ है। तमिलनाडु के मदुरई मंदिर में चिथिराई महोत्सव शुरू हुआ है। यह मीनाक्षी मंदिर का सबसे बड़ा महोत्सव है। दोस्तों, अब बात आई है तमिलनाडु की, तो आपको मैप में तमिलनाडु के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है तमिलनाडु को दर्शाती है। तमिलनाडु की स्थापना 26 जनवरी 1950 में की गई थी। गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी और तमिलनाडु की चेन्नई है राजधानी। तो इतना आपको तमिलनाडु के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सऊदी अरब ने हज कोटा बढ़ाकर कितना किया है? तो इसका सही ऑप्शन है दो लाख। हाल ही में सऊदी अरब ने हज कोटा बढ़ाकर दो लाख किया है। भारत का हज कोटा बढ़ाकर दो लाख जायरीन कर दिया गया है। इसकी वजह से पहली बार दो लाख मुस्लिम बिना किसी सब्सिडी के हज यात्रा पर जा पाएंगे। दोस्तों, अब बात आई है सऊदी अरब की, तो आपको इसके बारे में मैप में बता दें। मैप में ये जगह है सऊदी अरब को दर्शाती है। सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और करेंसी है सऊदी रियाल। यहाँ के किंग हैं मोहम्मद सलमान। तो दोस्तों, इतना आपको सऊदी अरब के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पश्चिमी रेलवे ने इंदौर और दाहोद रेलवे लाइन प्रोजेक्ट में कितने बदलाव किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है दो। हाल ही में इंदौर और दाहोद रेलवे प्रोजेक्ट में दो बदलाव किए गए हैं। सबसे पहला बदलाव किया गया है, इस प्रोजेक्ट में आठ सुरंगें बननी थी, पर अब मात्र तीन बनाई जाएंगी। इन सुरंगों की संख्या घटने से 750 करोड़ रुपए की बचत का दावा किया गया है। दूसरा बदलाव किया गया है इसकी लंबाई में। लंबाई जहां पहले प्रोजेक्ट की 205 थी, अब इस यह घटकर 201 किलोमीटर रह गई है, क्योंकि जो सुरंग बननी थी उनकी लंबाई अब घट गई है। इसकी वजह से लंबाई में कमी आई है। दोस्तों, यह इंदौर और दाहोद रेलवे लाइन प्रोजेक्ट 2020 तक कंप्लीट करने के लक्ष्य रखे गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, UIDAI के अनुसार आधार कार्ड की उम्र में बदलाव कितने साल का हो सकेगा? जिसका सही ऑप्शन है तीन साल। हाल ही में आई UIDAI के अनुसार आधार कार्ड की उम्र में तीन साल तक का बदलाव हो सकेगा। आधार कार्ड की उम्र में अब तीन साल से ज़्यादा का बदलाव नहीं किया जा सकता है। तीन साल से ज़्यादा उम्र में चेंज करने के लिए रीजनल सेंटर यानी मुख्य कार्यालय जाना पड़ेगा UIDAI के। यहाँ से वेरिफिकेशन के बाद उम्र में चेंजेस किए जा सकेंगे। UDI ने कुछ नए नियम में बदलाव किए हैं। नए नियमों के अनुसार जन्म तारीख में एक बार और नाम में सिर्फ दो बार अपग्रेडेशन करा सकते हैं। दोस्तों, अब बात आई है UIDAI की, तो आपको इसके बारे में बता दें। UIDAI का full form unique identification authority of India होता है। इसके चेयरमैन हैं जे सत्यनारायण और UIDAI को लॉन्च किया गया था 28 जनवरी 2009 को। तो दोस्तों, इतना आपको UIDAI के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में कहाँ सारंग तोप अपग्रेड की जा रही है? जिसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर में सारंग तोप अपग्रेड की जा रही है। वाहन निर्माण जबलपुर यानी NFJ ने तोप को अपग्रेड करने के निर्णय लिया है। 2019 और 2020 में 300 सारंग तोप को अपग्रेड करने का लक्ष्य रखा गया है। अपग्रेडेड पहली तोप अक्टूबर में शो ऑफ होगी। दोस्तों, अब बात आई है जबलपुर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको जबलपुर के बारे में बता दें। जबलपुर को त्रिपुरी महाकौशल के क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। Madhya Pradesh की सांस्कृतिक राजधानी के नाम से भी जबलपुर को जाना जाता है। Madhya Pradesh का दूसरा सर्वाधिक जिला है जबलपुर। दोस्तों, भारत का पहला झंडा सत्याग्रह 1923 में जबलपुर में ही किया गया था। मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख, धुआंधार जलप्रपात, ये सभी पर्यटक स्थल हैं जबलपुर में। भारत का पहला विकलांग पुनर्वास केंद्र भी जबलपुर में ही स्थापित किया गया था। तो दोस्तों, इतना आपको जबलपुर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में प्रशासन महिलाओं को राजमिस्त्री बना रही है? जिसका सही ऑप्शन है श्योपुर। श्योपुर में प्रशासन महिलाओं को राजमिस्त्री बना रही है। पुरुषों के एकाधिकार वाले राजमिस्त्री का काम अब महिलाएं भी करेंगी। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए शिक्षा में जिला प्रशासन महिलाओं को ट्रेनिंग देगा। करीब 100 से अधिक महिलाएं इस राजमिस्त्री बनाने के लिए चुनी गई हैं। दोस्तों, अब बात आई है श्योपुर की, तो आपको श्योपुर के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें। यह चंबल संभाग का एक जिला है। मुरैना जिले से उन्नीस में विभाजित किया गया था। चंबल नदी के तट पर व्यवस्थित है श्योपुर जिला। दोस्तों, पालपुर कूनो अभ्यारण्य भी यहीं पर स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको श्योपुर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंग कमांडर अभिनंदन को कौन सा चक्र दिलाने की पेशकश वायुसेना ने की है? तो इसका सही ऑप्शन है वीर चक्र। हाल ही में वीर चक्र विंग कमांडर अभिनंदन को दिलाने की पेशकश वायुसेना ने की है। आपको अभिनंदन के बारे में पता ही होगा। अभिनंदन ने मिग 21 से पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन विमान को मार गिराया था, पर यह भी दुर्घटनाग्रस्त हो गए थे और पाकिस्तान बॉर्डर में दुर्घटनाग्रस्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जोको विडोडो किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? जिसका सही ऑप्शन है इंडोनेशिया। हाल ही में जोको विडोडो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति बने हैं। हाल ही में इंडोनेशिया में राष्ट्रपति चुनाव हुआ था, जिसमें ये जीत दर्ज करते नजर आए हैं। अगर ये राष्ट्रपति बनते हैं तो दोबारा इंडोनेशिया की कमाल संभालेंगे। दोस्तों, अब बात आई है इंडोनेशिया की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है इंडोनेशिया को दर्शाती है। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता और इंडोनेशिया की करेंसी है इंडोनेशियन रुपया। राष्ट्रपति हैं यही जोको विडोडो। तो दोस्तों, इतना आपको इंडोनेशिया के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, 30 इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड MADHYAPRADESH के जी के क्वेश्चन का वीडियो एयर हो चुका है, तो आप इसे जाकर देखें। ये बहुत ही महत्वपूर्ण और ओल्ड पेपर से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। ऐसे ही हर 30 क्वेश्चन हर वीक में हम लेकर आते हैं, तो आपको ये वीडियो देखना जरूर चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।